सूरत गुजरात भारत्थी प्रकाशित गुजराती दैनिक गुजरात मित्र मांग तारिक 14 ओक्टोबर 2022 नांग रोज चर्चा पत्र विभाग मांग सूरत निवासी पियुश महेता नूं रजुआत पामेलूं चर्चा पत्र विशे सूरत चोखाई मांग बीजूंपन हाल सूरत शहेर ने स्वच्छता बाबते देश मांग बीजो क्रम प्राप्त थयो छे ते बाबते अभिनंदन आपता चर्चा पत्रो गुजरात मित्र मांग प्रकाशित थया तेमा महानगर पालिका नांग घर घर कचरो उगरावनार लोको पन समावेश्ठ थयो अहीं एक वात उमेरवानी के भीनो अने सुको कचरो तेओ जरूर लेचे पन रुक्षो नांखरेला पांदडा जेवो सेंद्रिय कचरो तेओ लेता नथी जेथी मोटी मोटी संस्थाओ के जेओ अनेक रुक्षो साथेना मोटा मोटा कमपाउंड धरा आवेश्चे तेओ आवो कचरो पोते बाळी नाखवानी फरज पडेचे अने ते काम पन घणी वखत एका एक शरू करवामा आवेश्चे जेथी आसपास ना गहेवासियो गुंगला मन ठाये चे आ चर्चा पत्री जे विस्तार मां रहेचे त्या महानगर पाली का नाग ब आवो कचरो जो फ्री मां मलतो होए तो तेने भेगो करीने कुद्रती ओर्गेनिक खातर बनावी आवक उभी करवानूं केम करती न थी एवो प्रश्ण थया विना रहेतो न थी हाल तो व्रुक्षो थी परियावरन सुधारो अने तेमने कारणे उद्पन्न थतो कचरो बाली के बढ़ावी ने साथे परियावरन ने बगाडो जेतला व्रुक्षो वधारे तेटलो धुमाडो वगारे फक्त जमिन परनो देखातो कचरो जध्यान मां लेवानों के हवान नाम पूरा सूरत रून त्रण लाग पंचानूं हजार एक पियुश महित्ता सूरत गुजरात भारत से प्रकाशित गुजराती डैनिक के दिनाख 14 अक्तूबर 2022 के अंख में चर्चापत स्तंब में प्रकाशित सूरत में वासी पियुश महित्ता का चर्चापत सूरत स्वचता प्रतियोगिता में दूसरा पर हाल ही में सूरत शहर स्वचता प्रतियोगिता में भारत में दूसरी स्थान पर आया और इसलिए गुजरात मित्र में सूरत महानगर पालिका और विशेश रूप से उसके हर घर से कुड़ा इकठा करने वाले लोगों को बधाई देते हुए कई चर्चापत प्रकाशित हुए इधर एक बात जोड़नी है कि वे लोग पेरों के गिरे हुए पत्तों को नहीं ले जाते हैं और इस कारण बड़ी-बड़ी संस्थाओं जिनके कई व्रिक्षों के साथ के विशाल कमपाउंड्स होते हैं वे ऐसा कूरा जला देने के लिए मजबूर हो जाती है और वो काम यकायक शुरू होने पर आसपास के लोगों को धुए के कारण सांस में दिक्कत होने लगती है यह चर्चापत लेखक जो क्षेत्र में रहता है वहां महान अगर पालिका के उद्ध्यान सहित कई समाजों के कई पेरों वाले विशाल कमपाउंड्स है इस वज़े से यहां इस प्रकार की प्रवृती बार बार होती है तो मन में ऐसा प्रश्न उठी बिना रहता नहीं है कि जो यह कूरा मुफ्त में मिलता है तो महान अगर पालिका इसे एकठा करके जला देने के बजाए कुद्रती, ओगैनिक फटिलाइजर उपदीता करके अपने लिए आयका श्रोद क्यों नहीं बनाती है हाल तो पेरों को समवर्धित करके परियावरन अच्छा बनाओ और इन पेरों के कारण इकठे होते पत्तों को जला के परियावरन फिर घराब करो केवल जमी पर गिरा हुआ कूरा ही देखना या हवा का कचरा भी गिंती में लेता नानपुरा, सूरत, पियूश महेता A small article published in Gujarati daily newspaper Gujarat Mitra being published from Surat, Gujarat, India in section Charjapati, the readers, view column by writ by Piyush Mehta from Naanpura, Surat on the 14th of October 2022 title, Surat stood second in cleanliness competition, of India but, in this day's in cleanliness competition of India Surat stood second and for that so many Charjapathis, have been published in Gujarat Mitra congratulating Surat Municipal Corporation and especially its staff collecting garbage from door to door in this regards, I would like to add, that they collect dry and wet garbage but they don't collect leaves of trees, and therefore, so many institutions having large compounds with big trees are forced to burn such type of garbage and they burn it all of sudden, so the residents of surrounding such places get trouble in breathing due to smoke being produced because of this type of burning due to the locality of this Charjapati writer having so many such places including municipal garden and compounds owned by some other societies too many times such activity is being done so, the question arises in one's mind, that why municipal corporation not collects such leaves garbage, in free and used to produce, natural organic fertilizer to earn income in today's, present situation is such, that grow more and more trees in clean environment and by burning more and more leaves, spoil it again should it be considered only garbage on land or are to be taken into consideration air quality too? Nanpura, Surat Piyush Mehta